नमस्कार संस्कृत के प्रिय विद्यार्थियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Magnet Brains पर। मैं पंकज तिवारी। तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं अनुवाद भाग दो, जो हमारा प्रथम पाठ चल रहा है विद्या अमृतम अश्नुते। तो आप लोग तैयार हैं तो जल्दी से जल्दी वीडियो को लाइक कर दीजिए और सेशन को इसको शेयर जरूर कर देना है। अभी तक वीडियो को जिसने लाइक नहीं किया है वो पहले लाइक कर देंगे, अपने दोस्तों तक शेयर कर देना है, क्योंकि अब सिलेबस जो हमारा चल रहा है शाश्वती का प्रथम पार्ट का वो शुरू हो चुका है। तो आप लोग भी बिल्कुल एकदम सजग हो जाइए और तैयार हो जाइए। आप सभी को पता है कि भारत का एकमात्र ऐसा प्लेटफॉर्म Magnet Brains है जो आपको 100% फ्री एजुकेशन दे रहा है। 100% फ्री एजुकेशन के साथ साथ Magnet Brains आपको प्रोवाइड कराता है दो प्लेटफॉर्म, एक तो Magnet Brains इंग्लिश मीडियम और Magnet Brains Hindi medium. Hindi medium पर कक्षा छठवीं से लेकर के कक्षा बारहवीं तक का Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, इन सभी बोर्डों का पाठ्यक्रम क्वालिटी कंटेंट के साथ बिल्कुल फ्री दिया जाता है। और जहां आप लोग पढ़ रहे हैं वो है इंग्लिश मीडियम। यहां पर केजी से लेकर के ट्वेल्थ क्लास तक की संपूर्ण कक्षाओं का संपूर्ण पाठ्यक्रम बिल्कुल और बिल्कुल फ्री दिया जाता है क्वालिटी कंटेंट के साथ। तो फिर देर किस बात की, चैनल को करिएगा सब्सक्राइब और वीडियो को करिएगा लाइक। और एक बात ध्यान रखना कि Magnet Brains कक्षा छठवीं से लेकर के कक्षा बारहवीं तक का हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम के नोट्स भी प्रोवाइड कराता है। वो नोट्स जो आपकी परीक्षा में बेहतर से बेहतर नंबर लाने में आपकी मदद करेगा। तो नोट्स की जानकारी जरूर लीजिएगा। कैसे मिलेगी जानकारी, लिंक इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप नीचे जाएंगे तो E-Notes और ई बुक्स की संपूर्ण जानकारी आपको वहां से प्राप्त हो जाएगी। ध्यान रखिएगा आप लोग। आज की हमारी जो क्लास है उस पर हम चलेंगे। इसके पहले हम लोग अनुवाद भाग एक कर चुके हैं। अब रहेगा कक्षा बारहवीं संस्कृत ऐच्छिक शाश्वती। देखिए द्वितीय भाग विद्ययामृतमश्नुते अनुवाद भाग दो। हम लोग पहले भाग में दो श्लोकों को अध्ययन कर चुके थे, पाठ का परिचय और पाठ का सार। ठीक है, तो इसमें भी विद्या अमृत के समान है और विद्या अमृत के समान हम लोग अनुभव करते हैं। वास्तविकता में ज्ञान जो है वह अमृत के समान है। अगर व्यक्ति के अंदर ज्ञान विद्यमान हो जाता है तो वह अमरता को प्राप्त कर लेता है बैठे बैठे। इसलिए विद्वान सर्वत्र पूज्यते। यदि आपके पास ज्ञान होता है तो आप सभी जगह घर पर बैठे ही पूज्यवान बन जाते हैं। ऐसा इस पाठ का भी लक्ष्य है। और यहाँ पर भी उन्होंने वेदों और शास्त्रों के आधार पर कुछ यहाँ पर आपको उपलब्धियां प्राप्त कराने की बात की है कि मनुष्य योनि में जन्म लेकर के व्यक्ति क्या करता है और मनुष्य योनि के बाद यदि अध्यात्म का ज्ञान लेता है तो वो मनुष्य क्या कर सकता है। देखिए तीसरे नंबर का श्लोक है, इसमें लिखा हुआ है आसुर्या आसुर्या नाम ते लोका अंधेन तमसावृता और तांस्ते प्रेत्याभिगच्छन्ति ये के च आत्मनो हनो जनाः।
यहां पर भी उन्होंने बहुत सुंदर बात कही है, ठीक। जैसे उन्होंने पहले इसका हम लोग उच्चारण करते हैं, देखिए उच्चारण बहुत जरूरी है। जैसे यहां पर लिखा हुआ है तमसावृता, ठीक है, तो इसका उच्चारण हमारे लिए बहुत जरूरी है। ये बीच में अवग्रह चिन्ह आए हुए हैं, ये प्लुत स्वर का सूचक हो जाता है। जब हम इसको पढ़ते हैं तो अवग्रह जो शब्द होता है, अवग्रह जो हमारा आकार बनता है, इसका हमें उच्चारण कैसे करना है इस बात का आपको मालूम है, क्योंकि आप द्वादश कक्षा में पहुंच चुके हैं। किसी सिक्स क्लास के, सेवेंथ क्लास के तो बालक आप है नहीं है। अब द्वादश कक्षा में मतलब पूर्ण रूप से आप विकसित हो चुके हैं और समझदार भी है। तो ध्यान रखना है कि ये प्लुत स्वर जो हमारा आकार अवग्रह में आता है, जब यह एक से अधिक बार लगता है तो प्लुत बन जाता है, और तब हम इसको पढ़ते हैं क्या, तमसावृता। आवृता नहीं पढ़ेंगे, तमसावृता, ठीक है। तो हम सा में लगे हुए आ का क्या कर देते हैं, आवृत्त खींचते हैं, उसको प्लुत में ले जाते हैं। उसी प्रकार से यहां पर हम चलेंगे तो प्रेत्याभिगच्छन्ति, प्रेत प्लस अभिगच्छन्ति, ठीक है ना, प्रेत्य प्लस अभिगच्छन्ति, यहां दीर्घ संधि का योग बनेगा। चा प्लस आत्महनो, यहां पर भी दीर्घ संधि का योग बनेगा। तो यहां पर जो शब्द आपको जोड़ करके बनाए गए हैं उन पर जरूर आपको विशेष रूप से ध्यान देना है, ठीक। अगर मान के चलिए आप छोटी क्लास में होते तो इतनी मैं इस पर चर्चा नहीं करता, छोटी मोटी चर्चाओं पर आपको, ठीक है, लेकिन गहराई से जाने की जरूरत आपको इसलिए है क्योंकि द्वादश कक्षा में जब पेपर बनता है तो वह आपकी क्या है, चमड़ी उधेड़ करके क्वेश्चन देता है। चमड़ी उधेड़ने का मतलब बहुत गहराई तक वो क्वेश्चन पूछने की हिम्मत रखता है। द्वादश कक्षा ट्वेल्थ लेवल समझ रहे हैं आप, ट्वेल्थ की कक्षा है, तो कैसे प्रश्न आएंगे। यहां पर लिखा हुआ है असूर्या, ठीक, तो इसका उच्चारण करिएगा, असूर्यानाम ते लोका अंधेन तमसावृता तांस ते प्रेत्याभिगच्छन्ति एके चात्महनो जनः, एके चात्महनो जनः। क्या कह रहे हैं कि असूर्य नाम ते लोका अंधेन तमसा आवृता, अर्थात जो व्यक्ति असुरी प्रवृत्ति का होता है, जो व्यक्ति ऐसे बुरे कर्मों में लिप्त रहता है, जो अंधकार रूपी ज्ञान में लिप्त रहता है, वो व्यक्ति क्या है, उसी में हमेशा लीन रहता है, उसके अलावा वह कुछ नहीं कर सकता। तांस्ते प्रीत्याभिगच्छन्ति एक आत्मनो जनः, वह अपने आप को भी मार लेता है, वह अपने आप को क्या है, मार लेता है, अपनी आत्मा को मार लेता है। आत्म हनो जना, अपनी आत्मा तक का हनन कर देता है। क्यों? क्योंकि वह मनुष्य योनि में जन्म लेने के बाद भी इस बात को नहीं समझता कि हमें कैसे कार्यों को करना है। देखिए यहां पर अन्वय दिया हुआ है। अन्वय का मतलब होता है व्यवस्थित क्रम।
असूर्याह नाम ते लोका, ये अंधेन तमसावृता, मत तमसा मतलब अंधकार और आवृता माने ढका हुआ, वे अंधकार से, उत्तम अज्ञान रूपी अंधकार से आवृत हो जाते हैं। और संति एक चा आत्महना जना, अपनी आत्मा का भी हनन करके क्या कर देते हैं, मृत्यु के समान हो जाते हैं। ते प्रेत तान अभिगच्छन्ति, और वह क्या है, प्रेत योनि में, भूत की योनियों में, भूत प्रेत कहते हैं ना, बोले भूत प्रेत होता है क्या? अभी कई लोगों के जवाब आ जाएंगे, बिल्कुल होता है, मैंने देखा है, ठीक है ना। लेकिन ऐसा कहते हैं आत्मा ना कभी मरती है, ना कभी जलती है, और ना ही नैनन छिद्यंती पावका, नैनन अस्त्राणि छिद्यंती ना दहति पावका। देखिए कहते हैं कि अस्त्र को ना तो कोई काट सकता है, ना उसे पानी भिगा सकता है, ना अग्नि उसे जला सकती है। जिस प्रकार से हम पुराने वस्त्रों को त्याग करके नए वस्त्रों को धारण करते हैं, वैसे ही आत्मा भी पुराने शरीर को त्याग करके नए शरीर को धारण करती है। कभी-कभी ऐसा होता है कि अकाल मृत्यु हरणम, अकाल मृत्यु में किसी की मृत्यु हो जाती है। जैसे बोले कि बहुत नया था या जन्म लेने के समय ही हुआ, उसकी तो उसका तो शरीर पुराना नहीं था। हाँ बिल्कुल, लेकिन ये विधि का विधान है, जितना जिसकी योनि में आयु में लिख दिया गया है उसको उतना ही जीवित रहना है। ऐसा उन्होंने कहा। असुर्य नाम ते लोका, जो असुरी योनि में लोक संसार में जन्म लेते हैं और अंधकार में लिप्त होकर के आवृत्त हो जाते हैं, ऐसे वह अपनी आत्मा का हनन करके प्रेत योनि को प्राप्त कर लेते हैं, ऐसा उन्होंने यहाँ बता दिया। देखिए यहाँ पर प्रथमा का बहुवचनांत पद है, यहाँ सह तौते, ये भी प्रथमा का बहुवचन रूप, रूप लगा है। लोका लोकौ लोकाह, ये भी प्रथमा का बहुवचन रूप लगा हुआ है। ए, ये भी हमारा प्रथमा का यत के रूप है, ध्यान रखना। अंधेन में तृतीया विभक्ति का एक वचन है, तमसा तृतीया का एक वचन, आवृता में प्रथमा का एक वचन, अस्ति स्ता शंति, ये बहुवचनांत पद लगा हुआ है, ठीक है। फिर इसके बाद यहां दोनों में आपका बहुवचन का रूप है, यह यौ ए और कह कौ के, ध्यान रख लेना। और इसके बाद जनाह में भी आपका प्रथमा का बहुवचन भवति भवता भवंती बहुवचनांत पद है, ये भी बहुवचन है। ते तत् ते तान, ठीक है ना, ते तान तई तेभ्य तेभ्य तेषाम तेषु, ये द्वितीय का बहुवचन रूप लगा हुआ है। अभी गच्छन्ति गच्छति गच्छता गच्छन्ति, अभी उपसर्ग पूर्वक गम धातु से यहां पर गच्छन्ति बना हुआ है, बहुवचन का रूप है लट लकार का, ठीक है। फिर इसके बाद शब्दार्थों पर चर्चा करते हैं। शब्दार्थों में क्या लिखा हुआ है ध्यान से देखें। असुर्या मतलब होता है प्रकाशहीन अथवा असुर संबंधी, असुरी योनि। अंधेन तमसा, अज्ञान रूपी घोर अंधकार से जो लिप्त हो जाता है। आवृत्त का मतलब आच्छादित हो जाना, ढक जाना।
प्रेत का मतलब मरण प्राप्त कर, मरने के बाद जो प्राप्त होता है वो प्रेत कहलाता है। और आत्महना मने आत्मा की व्यापकता को जो स्वीकार ही नहीं करता है, अपनी आत्मा को मानते नहीं है कि ये आत्मा अजर अमर है, उनके लिए इन्होंने आत्महना शब्द का प्रयोग किया है। यहां पर प्रसंग देखें, पूरे श्लोक में क्या बात कही गई है। प्रस्तुत मंत्र हमारी पाठ्य पुस्तक शाश्वती द्वितीय भाग के विद्या अमृतम अश्नुते नामक पाठ से लिया गया है। यह पाठ ईशोपनिषद से संकलित है। इस मंत्र में आत्म स्वरूप का तिरस्कार करने वाले को आत्महंता कहा गया है। अपने आप के स्वरूप को जो क्या करता है, तिरस्कार करता है। सरल भावार्थ में अगर बात करें तो असुरों अर्थात केवल प्राण पोषण में लगे हुए लोगों के वे प्रसिद्ध लोक योनियां हैं, जो केवल अपने प्राण पोषण में लगे हुए हैं, भरण पोषण में लगे हुए, भोजन करने में लगे हुए हैं, जो गहरे अज्ञान अंधकार से ढके हुए हैं, और जो कोई लोग आत्मा के हत्यारे अर्थात आत्मा के विरुद्ध अधर्म का आचरण करने वाले हैं होते हैं, वे मरकर उन अज्ञान के अंधकार से युक्त योनियों को प्राप्त कर लेते हैं, प्रेत योनि को प्राप्त कर लेते हैं और अज्ञानता को प्राप्त कर लेते हैं। मतलब लोग उन्हें किसी प्रकार से फिर कोई सम्मान नहीं देते। यहां पर भावार्थ देखें, ये कवियों का भावार्थ है। क्या कहते हैं कवि कि आत्मा अमर है और यह कभी नहीं मरती मरता, और आत्मा के विरुद्ध अधर्म का आचरण करना तथा आत्मा की सत्ता को स्वीकार न करना ही आत्महत्या है। यदि आप मानते हैं कि वास्तविकता में आत्मा नहीं है तो यह आत्महत्या के समान होता है। और आत्मा के दो रूप होते हैं, परमात्मा और जीवात्मा। परमात्मा संपूर्ण जड़ चेतन में व्यापक होकर के उसे उसे अपने शासन में रखता है, और जीवात्मा शरीर में व्यापक होकर के उसे अपने नियंत्रण में रखता है। जो लोग आत्मा के इस स्वरूप का तिरस्कार करते हैं तथा अपने प्राण पोषण के लिए आसक्ति पूर्वक सृष्टि का सृष्टि के पदार्थों का भोग करते हैं, वे असुर हैं। ऐसे राक्षस वृत्ति लोगों को मरने के पश्चात उन असुरिया नामक अंधकारमयी योनि में जन्म मिलता है, जहां ज्ञान का प्रकाश नहीं होता। देखिए यहां पर उन्होंने क्या कहा कि एक असुरिया शब्द है, अंधकारमयी योनिया। जब व्यक्ति अपने अंधकार में लिप्त हो जाता है तो वो सोचता है कि नहीं, अब तो यहां मुझे कोई नहीं देख रहा है, ऊपर वाला व्याप्त है, सर्वव्याप्त। इसीलिए तो आत्मा के दो रूप बतलाए हैं, परमात्मा और जीवात्मा। इसीलिए परमात्मा संपूर्ण जड़ चेतन में व्याप्त हो जाता है, जिस पर कंट्रोल रखता है, शासन शासन में रखता है, और जीवात्मा शरीर में व्यापक होकर के अपने आप को कंट्रोल करता है। आपको अच्छा बुरा कर्म करने से जीवात्मा रोकती है। जब बुरा कर्म होता है तो आपकी आत्मा डगमगाती है, और अच्छा कर्म होता है तो हम आगे बढ़कर के कदम उठाते हैं। यही जीवात्मा है जो हमें क्या कर देती है, आगे बढ़ने के लिए और नियंत्रण में रखती है।
चलिए इसके बाद आगे श्लोक पर चलते हैं और चौथे नंबर का श्लोक हमारा क्या कहता है, ध्यान से देखिएगा। इसमें लिखा है अनेजदेकम मनसो जीवियो नैने देवाः आपनुवन पूर्वमे मर्सत और तद्वद्धातु तद धावतो अन्यानतयेति तिष्ठत तस्मिन् नपो मातरिश्वः दधाति। अब यहां पर भी आपको ध्यान रखना है, जैसे ये कुछ शब्द दिए हुए, जैसे यहां लिखा ना आपनुवन, आप यहां तक पहले पढ़ लें ना तक, ठीक है ना। इसको कहेंगे हम आपनुवन और इसको कहेंगे पूर्वमर्शत, पूर्वमर्शत। और यहां पर तत् अलग हो जाएगा, धावतो अलग हो जाएगा, तद धावतो अन्यान्नतेति, ऐसे हम पढ़ेंगे, ठीक। फिर तिष्ठत तस्मिन नपो मातरिश्वा दधाति, ऐसे हम इसका अध्ययन करते हैं, ठीक है। यहां पर एक बार उच्चारण करेंगे, अने जदेकम मनसो जबियो नयन देवा आपनुवन पूर्वमर्शत तद्धावतो अन्यानत्तयेति तिष्ठत तस्मिन्नपो मातरिस्वा दधाति, तिष्ठत तस्मिन्नपो मातरिस्वा दधाति। ठीक, अब इसको भी उन्होंने क्या कह दिया है, अनेजदेकम मनसो जीव्यो नैन, नयन नैनत अलग हो जाएगा, देवा अलग हो जाएगा, नैनत देवा, ठीक है ना। देवा मतलब इंद्रियां, आपनुवन पूर्व मर्सयित, अर्थात जो अपनी इंद्रियों को बस में ना कर करके, जो अपने मन को अपने बस में ना करके, तद दधावतो तिष्ठत अतस्मिन नपो मातरिश्वा दधाति, अपनी इंद्रियों को बस में करके जो ये प्रण नहीं करता है कि हम इस कर्म को कर सकते हैं, इस कर्म को पूर्ण करने में हमारी इंद्रियां हमारा साथ देती हैं, ध्यान रखना। फिर उन्होंने क्या कह दिया, अन्वय को देखिएगा, अन्वय में देखें, अनेजत एकम मनसः जबीयः देवा एनत स आपनुवत पूर्वम अर्शत तत्तिष्ठत धावतः अन्यान अत्येति तस्मिन् मातरिश्वः अपः दधाति। ठीक, अनेजत ये हमारा रूप लगा हुआ है, अनेजत, ठीक, एकम मनसः जबीया देवाः प्रथमा का बहुवचन, आपनुवत में आ उपसर्ग है, यहाँ पर आप धातु है। फिर इसके बाद पूर्वम मातरिश्वः दधाति, यहाँ पर भी दा धातु लगी हुई है, तिष्ठत में भी स्था धातु लगी हुई है, अन्यान में द्वितीय विभक्ति, तस्मिन में सप्तमी विभक्ति का एक वचन रूप है। शब्दार्थ को देखिएगा, इसमें उन्होंने क्या कहा है, अनेजत माने कंपन रहित, विकार रहित, स्थिर या अचल। हम जब अचल हो जाते हैं, हमारी स्त्रियों इंद्रियों की बात चल रही है, जबीय का मतलब अधिक वेग वाला, देवाह माने इंद्रियां, ना आपनुवन प्राप्त नहीं किया, प्राप्त नहीं किया, और अर्शत का मतलब होता है गमनशील, तिष्ठत का मतलब स्थिर रहने वाला, परिवर्तन रहित।
अपह का मतलब जल या कर्म, मातरिश्वा का मतलब वायु या प्राणवायु, वायु या प्राणवायु। इसके बाद प्रसंग पर चलते हैं। प्रसंग में उन्होंने क्या कहा है ध्यान से देखना है। प्रस्तुत मंत्र हमारी पाठ्यपुस्तक शाश्वती द्वितीयो भाग के विद्ययामृतमश्नुते नामक पाठ से लिया गया है। यह पाठ ईशोपनिषद से संकलित है। इस मंत्र में सर्वव्यापक परमात्मा के स्वरूप का निरूपण किया गया है। सरल भावार्थ की बात करें हम तो वह कहता है वह परमात्मा निश्चल एक मन से भी अधिक वेग वाला है। देव इंद्रियां उस तक नहीं पहुंच पाती हैं, देव इंद्रियां उस तक नहीं पहुंच पाती हैं और यह सर्वव्यापक होने से सब जगह पहले से ही पहुंच जाता है। जो अपने इंद्रियों को वश में करने वाला है, इसलिए वह परमात्मा अपने स्वरूप में स्थिर रहते हुए दौड़ने वाले दूसरे ग्रह, उपग्रह आदि का अतिक्रमण कर जाता है। उसे पर, उसी परमात्मा के नियम से वायु जलों को धारण करता है अथवा यह जीवात्मा कर्मों को धारण करता है। ये अर्थात उन्होंने सीधी सीधी बात ये कह दी है कि परमात्मा निश्चल है, वेग वाला है, तीव्र गति से पहुंच करके संपूर्ण सृष्टि पर विद्यमान हो जाता है और वह जहां चाहे वहां पहुंच जाता है। एक ग्रह से दूसरे ग्रह और दूसरे ग्रह से तीसरे ग्रह पर पहुंच जाता है। उसके लिए कोई बंधन नहीं, बंधन से मुक्त होता है और अपने जीवात्मा कर्मों को धारण कर लेता है। ठीक है, या अथवा देखिए बलों को अगर वो चाहे ले कि मुझे जल बनना है तो जल बन जाता है। अगर आप कर्म करते हैं तो वही जीवात्मा आपके कर्मों में क्या हो जाता है, विलीन हो जाता है। जैसे भावार्थ की बात करें, यहां पर क्या दिया है, वह परमात्मा अचल एक मन से भी अधिक वेगवान तथा इंद्रियों की परे है। परमात्मा की व्यापकता से ही मित्र और वरुण नामक वायु मिलकर जल का रूप H2O धारण करते हैं। ये तो मैंने आपको ऐसे लिख दिया है जो जल का रूप होता है, ठीक। अथवा परमात्मा की व्यवस्था में ही सभी जीवात्माएं अपने अपने कर्मों को धारण करती हैं। जब व्यक्ति जैसा कर्म करता है वैसे ही उस कर्म के अनुसार उसको जीवात्मा उसका जन्म लेने पर उसको योनि मिलती है, प्राप्त करता है, योनियों को प्राप्त करता है। इसीलिए सर्वव्यापक होने के साथ साथ क्या है, ईश्वर परमात्मा, जीवात्मा और परमात्मा एक ही रूप में विलीन हो जाते हैं। ध्यान रखेंगे, ये हमारा अनुवाद भाग तो हो चुका है और यहाँ पर दो श्लोकों को हम लोगों ने पूरा कर लिया, मतलब हमारे चार श्लोक पूरे हो चुके हैं। एक बात ध्यान रखिएगा, इसके बाद वाले जो हमारे श्लोक आएंगे बहुत जल्द मैं उनको लेकर के आऊंगा। तब तक आप लोगों को अपने सभी दोस्तों तक ये जरूर शेयर कर देना है, क्योंकि शाश्वती जो हमारा द्वितीय भाग है और ऐच्छिक के रूप में हम लोग पढ़ रहे हैं, तो इसको आपको पहले सूचित कर देना है जितने भी आपके दोस्त हैं दोस्त हैं कि Magnet Brains पर अब शाश्वती भी आपकी शुरू हो चुकी है। आपको बहुत पीछे नहीं रहना है, तीव्र गति से हम लोग सिलेबस को लेकर के आगे बढ़ेंगे। तो आप लोग बढ़िया से इसको शेयर करते रहिए, वीडियो को लाइक करते रहिए और जहां पर भी आपको समझ में ना आया हो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। आप सभी को पता है कि भारत का एकमात्र ऐसा प्लेटफॉर्म Magnet Brains ही है जो आपको 100% फ्री एजुकेशन देता है। 100% फ्री एजुकेशन के साथ साथ Magnet Brains आपको प्रोवाइड कराता है दो प्लेटफॉर्म, एक तो Magnet Brains इंग्लिश मीडियम और Magnet Brains Hindi medium. Hindi medium की बात करूं तो यहां पर कक्षा छठवीं से लेकर के कक्षा बारहवीं तक के Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, इन सभी बोर्डों का पाठ्यक्रम बिल्कुल और बिल्कुल फ्री दिया जाता है क्वालिटी कंटेंट के साथ। और जहां आप लोग पढ़ रहे हैं यह है इंग्लिश मीडियम, यहां केजी से लेकर के ट्वेल्थ क्लास तक की संपूर्ण कक्षाओं का संपूर्ण पाठ्यक्रम बिल्कुल और बिल्कुल फ्री दिया जाता है क्वालिटी कंटेंट के साथ। तो देर किस बात की, चैनल को करिएगा सब्सक्राइब, वीडियो को करिएगा लाइक। एक बात और ध्यान रखना है कि Magnet Brains कक्षा छठवीं से लेकर के कक्षा बारहवीं तक के हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम के नोट्स भी प्रोवाइड कराता है। वो नोट्स जो आपकी परीक्षा में बेहतर से बेहतर नंबर लाने में आपकी मदद करेगा। तो देर नहीं करना है, जल्दी से जल्दी हमें नोट्स की जानकारी ले लेना है। कैसे? लिंक इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जाएंगे तो E-Notes और ई बुक्स ये दो आपको आइकन मिलेंगे, इसकी संपूर्ण जानकारी आपको यहां से प्राप्त हो जाएगी। एक बात ध्यान रखना। फिर इसके बाद यदि आप सोशल मीडिया पर अन्यत्र जगह एक्टिव रहते हैं, चाहे जैसे फेसबुक हो, इंस्टा हो, टेलीग्राम हो, व्हाट्सएप ग्रुप आदि हो, तो वहां पर भी सर्च करके बेहतर से बेहतर वीडियोस आप प्राप्त कर सकते हैं। बहुत जल्द मिलूंगा अगले भाग के साथ, तब तक के लिए जयतु संस्कृतम, जयतु भारतम।